प्यारे बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube चैनल में। तो देखिए, अभी हम शुरू करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ अलजेब्रा का चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम क्या है प्यारे बच्चों? तो statistics, ठीक है। ये हमारा lecture नंबर वन है इस चैप्टर का। तो इस lecture नंबर वन में हम लोग क्या देखने वाले हैं, तो यहाँ पर हम देखेंगे practice set 7.1 का बेसिक कंसेप्ट, ठीक है। इसमें जो भी बेसिक चीजें आती हैं उनको हम यहाँ पर इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए फिर हम शुरू करें, आइए देखते हैं। देखो, जब हमारा ये बेसिक का लेक्चर हो जाएगा फिर उसके बाद नेक्स्ट वीडियो से हम क्या करेंगे, practice set 7.1 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो चलो यहाँ पर मैं आप लोगों को ना अभी ग्राफ के बारे में बताती हूँ, क्योंकि जो हमारा practice set 7.1 है ना वो किससे रिलेटेड है, तो ग्राफ से ही रिलेटेड है, यानी कि उसमें हमें क्या करना होगा, तो ग्राफ बनाना पड़ेगा, ठीक है। देखो, आप ग्राफ भी ना कई प्रकार के होते हैं, जैसे यहाँ पर ये जो मेरे पीछे ग्राफ बना हुआ है इसका नाम क्या है, इसको हम क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं जॉइंट बार डायग्राम, जो आप लोगों ने पहले भी बनाया है। याद करो, हम लोग ऐसे करके ग्राफ बनाया करते थे ना, जैसे मान लो आपको दो क्वांटिटीज दी गई हैं, उन्हें हमें क्या करना है, ग्राफ की मदद से रिप्रेजेंट करना है। तो इसके लिए हम क्या किया करते थे, जॉइंट बार डायग्राम बना दिया करते थे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको बताती हूँ। देखो, ये वाला जो सिंबल है ना, ये जो सर्कल सर्कल जैसा है, ये किसको दिखा रहा है, तो ये ना वीट के प्रोडक्शन को दिखा रहा है। देखो यहाँ पे प्रोडक्शन लिखा हुआ है, देख रहे हो, प्रोडक्शन इन क्विंटल। आपको ये बार ये ना लाइन की वजह से दिख नहीं रहा होगा, लेकिन मैं बता देती हूँ, ये यहाँ पे ना प्रोडक्शन दिया गया है, ठीक है, यहाँ पर बराबर। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ईयर, यानी कौन से साल में कितना प्रोडक्शन हुआ है वीट का और ज्वार का। तो आइए मैं आपको ये थोड़ा एक्सप्लेन करती हूँ, समझने की कोशिश करना अच्छे से। देखो बच्चों, जैसे कि अगर मैं बात करूँ साल 2010 में, ठीक है, साल 2010 में वीट का प्रोडक्शन कितना था। मैंने आपसे पूछा एक सवाल कि मुझे बताइए कि साल 2010 में वीट का प्रोडक्शन कितना था। तो आप क्या करोगे, ये बार डायग्राम देखोगे और इसका आंसर आप चुटकियों में बता दोगे। बोलो क्या होगा, जल्दी से बोलो। आप यहाँ पे देखोगे ना, इसका प्रोडक्शन कितना हो रहा है वीट का, ये वाला जो है, ये वाला सिंबल वीट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये कहाँ तक गया है, ये जो हमने ग्राफ बनाया है बार कहाँ तक गया है, देखो ये ऊपर गया, यहाँ तक तीस तक गया और यहाँ पर आकर के ये क्लोज हो गया है, है ना, इधर आकर के रुक गया है। तो आप इसमें से देख करके बोल दोगे कि दो हज़ार, 2010 में जो हमारा वीट है इसका प्रोडक्शन कितना था, तो वो था थर्टी क्विंटल, ठीक है, ऐसे करके आप बोलोगे। फिर मैंने आपसे पूछा कि चलो ठीक है, अब मुझे 2012 का ज्वार का प्रोडक्शन बताओ। तो देखो सबसे पहले आप इधर देखोगे ये बार डायग्राम के अंदर ज्वार किसको, मतलब कौन सा सिंबल ज्वार को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये जो ट्रायंगल शेप बना हुआ है ये हमारे ज्वार को रिप्रेजेंट कर रहा है। और कौन से ईयर का मैंने आपसे पूछा है, 2012 का। तो आप आओगे ये 2012 वाले कॉलम में, यहाँ पर आओगे और आकर के देखोगे ज्वार का प्रोडक्शन कितना है। तो यहाँ से देख करके आपको प्यारे बच्चों पता लग जाएगा कि ज्वार का प्रोडक्शन तो इतना है। अब कितना है काउंट करो, काउंट कर पाएँगे आप लोग? देखिए, यहाँ से यहाँ तक गया, ये तो दस हो गया। फिर देखो ये दो लाइन और ऊपर बढ़ा है, यानी कि बारह, ठीक है? तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि 2012 में वीट का प्रोडक्शन कितना था तो वो था आप लोगों का बारह। क्विंटल, ठीक है, बारह क्विंटल। उसी प्रकार से अगर मैंने आपसे पूछा कि मुझे एक बात बताओ कि 2012 में वीट का प्रोडक्शन कितना था, ये तो हमने ज्वार की बात की ना, ज्वार का प्रोडक्शन कितना था प्यारे बच्चों, बारह क्विंटल था। लेकिन वहीं अगर मैं वीट की बात करूँ, मुझे एक बात बताओ कि 2012 में वीट का प्रोडक्शन कितना था, तो आप यहाँ से काउंट करोगे और काउंट करके बताओगे कि कितना था, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टी यानी कि फोर्टी क्विंटल था। ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं आप सभी लोगों को? तो ये तो हमने कब किया था, ये हम लोगों ने हमारे क्लास मतलब पिछले क्लासेस में कर लिया है। तो अभी क्लास नाइन्थ में हमें जॉइंट बार ग्राफ नहीं बनाना है। यहाँ पे ना हम लोग दो ग्राफ के बारे में सीखेंगे, कौन कौन से वो ग्राफ है मैं आपको उनके नाम बता देती हूँ। यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे सब डिवाइडेड बार डायग्राम और उसके बाद परसेंटेज बार डायग्राम। अभी आपको बताऊँगी, पहले ना इसके बारे में थोड़ा कुछ और बातें समझ लेते हैं। देखो, क्या आप ये बार आ, मतलब ये ग्राफ को देख करके क्या आप इस टेबल को कंप्लीट कर सकते हो? आप बोलेंगे हाँ बिल्कुल हम कंप्लीट कर सकते हैं, है ना, इट्स वेरी इजी. इसमें देखते जाओ और इसको कंप्लीट कर लो। आओ आपको बताती हूँ, जैसे कि यहाँ पर देखिएगा क्या लिखा हुआ है, प्रोडक्शन इन क्विंटल, ठीक है, फिर यहाँ पे ईयर दिया है, इधर वेट का, इधर ज्वार का, यहाँ पे टोटल। तो आइए हम इस टेबल को थोड़ा कंप्लीट करते हैं। तो देखो बच्चों 2010 में वीट का प्रोडक्शन कितना था, तो 2010 यहाँ पर आया, वीट का प्रोडक्शन कितना था देख लेंगे जरा, 30 है ना, 30 क्विंटल। तो यहाँ पर क्या लिख दोगे, 30, ठीक है। फिर 2010 में ही देखो 2010 की बात चल रही है, इसमें ज्वार का प्रोडक्शन कितना था, अच्छे से देख करके बताएँगे सब लोग। देखो ज्वार का प्रोडक्शन 10 था, 10 क्विंटल, तो यहाँ पे आ जाएगा 10, टोटल कर दोगे तो कितना हो जाएगा 10 और 30 कितना 40, ठीक है। फिर उसी प्रकार से 2011 में मुझे एक बात बताओ, वीट का प्रोडक्शन कितना था, इधर आपको वीट का प्रोडक्शन लिखना है, तो कितना था, यहाँ तक आते आते ये 30 हो जाएगा, 30 के 5 और ऊपर गया है, यानी कि ये तो 35 हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा 35। फिर ज्वार का प्रोडक्शन बताइए, तो देखो यहाँ तक तो हमारा, एक मिनट ये कलर नहीं दिख रहा ना, यहाँ तक तो 10 हो जाएगा, फिर इसके 5 और ऊपर जाओगे तो 15 हो जाएगा, समझे। तो देखो यहाँ पर ज्वार का प्रोडक्शन कितना है, 15 क्विंटल। अब इन दोनों को जोड़ दो, पांच पांच दस का जीरो एक आया, मतलब 50 यहाँ पर आ जाएगा। दोनों का मिला करके कितना आ रहा है, 50 क्विंटल, ठीक है स्टूडेंट। तो इस प्रकार से ही होता है हमारा ज्वाइंट बार ग्राफ, जो हमने पिछले क्लासेस में पढ़ा हुआ है। अब हमें क्लास नाइन्थ में कौन कौन से बार डायग्राम पढ़ने हैं, आइए मैं आप लोगों को बताती हूँ, ठीक है। ये तो बस मैंने आपको थोड़ा सा रिवाइज करवाया कि बार डायग्राम क्या होता है, कैसे होता है। अब आइए हमारे मेन टॉपिक पे चलते हैं जो हमको क्लास नाइन्थ में सीखना है। तो देखो बच्चों, ये रहा आप लोगों के सामने, ये कौन सा बार डायग्राम है, तो ये है आप लोगों का सब डिवाइडेड बार डायग्राम। ये जो आप देख रहे हैं ना, इधर आओ भाई, तुम इधर आओ, ठीक है, अभी इन सबको छुपे रहने दो। ये क्या है, ये हमारा सब डिवाइडेड बार डायग्राम है। इसमें क्या होता है, तो देखो इसमें हम क्या करते हैं, जैसे हमने जॉइंट वाले में क्या किया था, हम लोग अलग अलग, जैसे दो डेटा है ना, तो दोनों के लिए अलग अलग बार बनाते थे, आप देख रहे हो, है ना।
लेकिन इसमें क्या होगा, ये जो सब डिवाइडेड है ना, सब डिवाइडेड बार डायग्राम में हम क्या करेंगे, डेटा को दिखाने के लिए अलग अलग बार डायग्राम, मतलब अलग अलग बार नहीं बनाएँगे, एक ही बार में दोनों को हम रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे आप इसमें देख सकते हो, एक ही बार में दोनों को दिखाया गया है। आप बोलेंगे कैसे, देखो ना, हमने ये एक ही इस प्रकार से कॉलम बनाया है, कॉलम ने इसको रेक्टेंगल बोल सकते हैं, ठीक है। देखो ये रेक्टेंगल हमने एक ही तो बनाया है, देखो यहाँ पे एक ही रेक्टेंगल इधर बनाया हुआ है, है ना, और एक में ही हमने वीट को भी इधर रिप्रेजेंट कर दिया है, एज वेल एज ज्वार को भी रिप्रेजेंट कर दिया है, ठीक है स्टूडेंट। इसमें भी आप देख सकते हो ये किसको बता रहे हैं, ये यहाँ पे वीट के प्रोडक्शन को बता रहा है और ये ज्वार के प्रोडक्शन को बता रहा है, ठीक है। यहाँ पर भी देखोगे तो ये ज्वार के प्रोडक्शन को बता रहा है और ये हमारा वीट के प्रोडक्शन को बता रहा है। यानी कहने का मतलब क्या है कि सब डिवाइडेड बार डायग्राम में क्या होता है कि हम ना एक ही रेक्टेंगल बनाते हैं, ये जो आप देख रहे हैं ना, इसको रेक्टेंगल भी कह सकते हो, बार भी कह सकते हो, ठीक है। तो एक ही रेक्टेंगल बनाते हैं और उसी में हम सारे डेटा को रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो देखो ये बना कैसे है, मैं आपको ये समझाती हूँ, ओके। ये टेबल की मदद से, मान लो ये टेबल हमारे पास है तो हम कैसे ये वाला ग्राफ बनाएँगे ये आपको पता होना चाहिए ना, क्योंकि आपको 7.1 में यही काम करना है। तो आओ मैं आपको सिखाती हूँ, इसको थोड़ा सा किनारे कर देते, भैया तुम इधर अभी बैठे रहो और जरा बच्चों इसको देखेंगे, ठीक है। इसको हम पहले कंप्लीट कर लें, है ना, कंप्लीट द टेबल. टेबल को हमने देखो यहाँ पे 30 था, यहाँ पे 10 था, यहाँ पे 35, 15, अभी अभी हमने देखा भी था। इसका टोटल कर लो। देखो सभी जब भी आपको सब डिवाइडेड बार डायग्राम बनाना है ना, तो क्या करोगे, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो भी डेटा दिया गया है उसका आप टोटल करोगे, ठीक है। देखो यहाँ पे जैसे 2011 में वीट का प्रोडक्शन था 30 और ज्वार का प्रोडक्शन कितना था 10, तो दोनों का टोटल कर दोगे तो कितना आएगा, 40 आएगा। फिर 2011 में वीट का प्रोडक्शन था 35 एंड ज्वार का प्रोडक्शन था 15, दोनों को जोड़ दीजिए कितना आएगा 50। और यहाँ पर तो ऑलरेडी इन्होंने प्लस किया ही है कि 2012 में वीट का प्रोडक्शन था 48 और ज्वार का प्रोडक्शन था 12, दोनों को जोड़ा तो कितना आया 60 क्विंटल आ चुका है, ठीक है। अब देखो बच्चों हमारा बार डायग्राम कैसे बनेगा, ये सब डिवाइडेड बार डायग्राम कैसे बनेगा। आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल देखो आपको ऐसा ग्राफ पेपर ले लेना है, सबसे पहली बात है ना, ग्राफ पेपर एक आता है दुकान पे, ठीक है, तो आप जा करके इसको ले लेना। और फिर ग्राफ पेपर में हमें क्या करना होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये वाई एक्सिस बनाना होता है, एक्स एक्सिस बनाना होता है। आप लोगों को पता होगा, आपने ज्योमेट्री का जो चैप्टर नंबर सेवन है अभी तक तो पढ़ ही लिया होगा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, जिसमें हमने ये ग्राफ को कैसे बनाया जाता है वो सीखा है। वैसे तो आप लोगों को ग्राफ बनाना पहले से भी आता है। हम क्या करते हैं, इधर वाई एक्सिस ड्रॉ करते हैं, ये जो वर्टिकल लाइन है इसको वाई एक्सिस कहा जाता है और जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको हम लोग एक्स एक्सिस कहते हैं ना। तो सबसे पहले आप वाई एक्सिस बनाइएगा और ये एक्स एक्सिस बनाइएगा, ठीक है भाई, बना लिया। उसके बाद यहाँ पर ये जो लाइन दिखाई दे रहा है ना, इसकी हम नंबरिंग करेंगे, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, ऐसे करके हम इसकी नंबरिंग करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इन्होंने नंबरिंग की हुई है, यहाँ पे इन्होंने वन सेंटीमीटर कितना डिस्टेंस लिया है। जैसे आप ये देख रहे हो ना, ये जो एक बॉक्स है ना प्यारे बच्चों, ये हमारा एक सेंटीमीटर का होता है। देखो ये जो है ना, ये पूरा एक सेंटीमीटर का होता है, यानी यहाँ तक एक सेंटीमीटर, ये दो सेंटीमीटर, ये तीन, ये चार, इस प्रकार से। तो आपको सोचना है कि आपको कितने का डिस्टेंस लेना है, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो, अपने हिसाब से, ठीक है, आपको जो ठीक लगे। तो इन्होंने क्या लिया है मैं आपको बता देती हूँ। तो इन्होंने ना दो सेंटीमीटर को देखो, ध्यान से देखना, इन्होंने दो सेंटीमीटर, देखो ये एक हो जाएगा, ये दो, तो दो सेंटीमीटर को कितना क्विंटल लिया है, टेन क्विंटल लिया है, ठीक है। फिर देखो यहाँ पे मतलब एक सेंटीमीटर को इन्होंने पाँच क्विंटल लिया, इधर पाँच, दस, पंद्रह, बीस, समझ रहे हो कि नहीं, मतलब दो सेंटीमीटर को इन्होंने, इन लोगों ने टेन क्विंटल कंसिडर किया है। और इस प्रकार से यहाँ पे इधर नंबरिंग की गई है। फिर हम क्या करेंगे, इधर हमने ये प्रोडक्शन को दिखाया और इधर देखो यहाँ पे प्रोडक्शन लिखा हुआ है, अब आपको साफ साफ दिख रहा होगा, है ना। देखो इधर थोड़ा जूम करके, यहाँ पे आप देखो, मैं थोड़ा जूम करके पहले दिखा देती हूँ, देखो बड़े हो जाओ भैया तुम, ये बड़ा क्यों नहीं हो रहा, रुको। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, प्रोडक्शन इन क्विंटल, और इधर क्या लिखा है प्यारे बच्चों, ईयर, ठीक है। यहाँ पे हम ईयर को दिखाएँगे, इधर प्रोडक्शन को दिखाएँगे, बराबर। और फिर उसके बाद हमें क्या करना होता है, देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ये जो स्केल आप देख रहे हो ना, ये भी आपको लिखना होता है। हाँ हाँ बिल्कुल लिखना होता है, स्केल भी हमें लिखना होता है, समझे, इससे आप बच नहीं सकते। तो स्केल में आप क्या लिखोगे, तो आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा कि आप लोगों ने स्केल में क्या लिया है। जैसे यहाँ पर हमने क्या देखा, अभी अभी मैंने आपको ये स्केल में क्या बताया कि इन लोगों ने ना दो centimetre which is equal to क्या लिया है, टेन क्विंटल लिया है। तो आप क्या लिखोगे स्केल में कि on Y axis, Y axis पे हमने क्या लिया है, वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर नहीं, two centimetre which is equal to ten quintal, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ऐसे आपको लिखना पड़ेगा। तो देखो इन लोगों ने स्केल भी इधर लिखा हुआ है, आपको मैं दिखा देती हूँ, रुको, ये देखो यहाँ पे स्केल भी लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हो। देखो scale on Y axis one centimetre which is equal to ten quintal, इन लोगों ने इधर one centimetre which is equal to, देखो यहाँ पे टू लिख लेना है ना, थोड़ा सा इधर करेक्शन है क्योंकि two centimetre which is equal to ten quintal लिया है ना, तो आप यहाँ पे टू लिख लो, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो one centimetre which is equal to five quintal, क्योंकि वन सेंटीमीटर मतलब फाइव क्विंटल ही तो लिया है ना इन लोगों ने। जैसे चालीस से ये पैंतालीस होगा, फिर जाके पचास होगा, फिर ये पचपन होगा और तब जाके साठ होगा, ठीक है। तो आप दोनों में से कुछ भी लिख सकते हो। तो मैं एक काम करती हूँ, रुको, मैं ना एक काम करती हूँ, यहाँ पर मैं अभी इधर दो लिख देती हूँ, ठीक है बच्चों। चलो मैंने इधर टू लिख दिया है, ओके, समझ में आया, two centimetre which is equal to ten quintal. तो इस प्रकार से आप लोगों को क्या करना होगा, यहाँ पे जो स्केल है ना वो भी लिखना पड़ेगा, ठीक है बच्चों। हम्म, अब देखो चलो इतना काम तो हम लोग कर ही लेंगे, है ना, आप लोग भी कर लेंगे। अभी देखेंगे ये टेबल देख करके ये कैसे ग्राफ बनाया गया है, ये भी आपको समझना पड़ेगा। और एक और बात आपको लिखना होता है, मैं बता रही हूँ, रुको। जैसे कि यहाँ पे दो क्वांटिटीज हैं, कौन कौन सी है, एक तो है वीट, दूसरा है हमारा ज्वार, है ना। तो वीट को कौन से सिंबल से दिखाया गया है ये भी तो आपको इधर लिख करके बताना पड़ेगा ना। तो देखो यहाँ पे लिखा है कि ये जो सर्कल वाला गोला, मतलब ये जो गोला गोला बना हुआ है, ये किसको दिखाएगा, ये हमारे वीट के प्रोडक्शन को दिखाएगा।
और ये जो ट्रायंगल है, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? ज्वार के प्रोडक्शन को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है? तो देखो ग्राफ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या होती हैं, आपको पहले वाई एक्सिस एक्स एक्सिस बना लेना है, फिर उसके बाद यहाँ पे इसकी नंबरिंग कर देनी है। इधर आप क्या दिखा रहे हो, ये लिख दो प्रोडक्शन इन क्विंटल, इधर आप ईयर दिखा रहे हो, ये भी लिखो, और फिर उसके बाद किस क्वांटिटी को कौन सा सिंबल रिप्रेजेंट करेगा, ये आपको इधर बताना पड़ेगा, और ये स्केल भी लिखना पड़ेगा, ठीक है? जब आप लोग इतना काम कर लोगे देन आपका यहाँ पर शुरू हो जाएगा ग्राफ का मतलब ग्राफ बनाना आप शुरू कर सकते हो, ठीक है? तो देखो बच्चों, हम क्या करेंगे, जैसे अभी पहले साल की हम बात करते हैं तो हमारा पहला साल क्या था 2010 तो यहाँ पर देखो इन्होंने क्या लिखा है 2010 ठीक है? अब 2010 में टोटल प्रोडक्शन कितना है? देखो टोटल प्रोडक्शन देख रहे हैं आप लोगों को, मैं बार बार बोल रही हूँ, ये ज्वाइंट बार डायग्राम नहीं है, कंफ्यूज मत होना, ये आपका सब डिवाइडेड बार डायग्राम है, तो उस हिसाब से हमें यहाँ पे समझना पड़ेगा इसको। तो देखो टोटल कितना है, 40 है ना, तो आप क्या करोगे, एक इस प्रकार से रेक्टेंगल बनाओगे जो कहाँ तक जाएगा, 40 तक जाएगा। तो देखो इन्होंने ये 40 तक गया हुआ एक रेक्टेंगल बना लिया है, जैसे कि आप इस फिगर में देख भी सकते हैं, है ना। चलो बना लिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, तो हमें इसमें वेट और ज्वार को भी तो यहाँ पे दिखाना पड़ेगा ना। तो वीट का प्रोडक्शन कितना था 2010 में, आप देख सकते हो 30 क्विंटल था, राइट। तो 30 कहाँ पर आएगा, देखो 10 20, रुको यहाँ से ना 10 20 और ये 30, देखो 30 यहाँ पे आ रहा है, तो इधर से एक इन्होंने लाइन खींच दी और फिर इसके अंदर पूरा ये सर्कल सर्कल बना दिया, जो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वीट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। फिर जो बाकी का बचा वो क्या हो जाएगा, ज्वार का प्रोडक्शन हो जाएगा, क्योंकि ज्वार का प्रोडक्शन कितना था, टेन। तो देखो पूरा अगर चालीस है, पूरा अगर चालीस है, देखो मैं आपको बताती हूँ, पूरा अगर चालीस है तो इसमें से तीस निकाल दो कितना आएगा, दस, है ना। मतलब जो बचा हुआ पार्ट है वो हमारे ज्वार के प्रोडक्शन को दिखाएगा। आप देख सकते हो ये दस क्विंटल है, काउंट करो यहाँ से तीस से चालीस पे जाओगे तो दस ही आगे बढ़ोगे ना, ठीक है। हम्म तो ऐसे करके सब डिवाइडेड बार डायग्राम बनाया जाता है। इसमें भी देखिएगा, यहाँ पर आपको बताती हूँ, जैसे 2011 का अब हम देख लेते हैं। 2011 में टोटल प्रोडक्शन कितना था, 2011 में टोटल प्रोडक्शन 50। तो हम क्या करेंगे, ये जो यहाँ पे रेक्टेंगल बनाएँगे वो 50 तक जाता हुआ बना देंगे। फिर उसके बाद अब बारी आती है इसको पार्टीशन करने की, यानी कि कितना वीट का प्रोडक्शन है और कितना हमारा ज्वार का प्रोडक्शन है वो डिवाइड करने की बारी आती है। तो बताइए वीट का प्रोडक्शन कितना है, 35। अब 35 कहाँ पर आएगा, देखो ये हो गया 10, आपको बता रही हूँ अच्छे से, देखो 10, फिर ये 20 हो गया, ये तीस हो गया है ना। पांच और ऊपर जाना है तो पांच और ऊपर जाना है मतलब यहाँ पे आना पड़ेगा। देखो ना यहाँ तक तो तीस हुआ, पांच और ऊपर, देखो अगर आप ये दो ऊपर, दो सेंटीमीटर ऊपर चल जाओगे ये तो चालीस हो जाएगा, हमें थर्टी फाइव चाहिए ना, तो ये थर्टी फाइव यहीं पर हो जाएगा। देखो थर्टी फाइव, ये देखो यहाँ से हमने इसको पार्टीशन कर दिया इस प्रकार से, बराबर। तो ये इसके अंदर इस प्रकार से आप पूरा ये जो भी सिंबल है वो आप बना दोगे एंड ये रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे वीट को, और बाकी का जो बचा हुआ हिस्सा है ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, ये ज्वार को रिप्रेजेंट करेगा, है ना। ज्वार कितना था देखो पंद्रह क्विंटल, देखो यहाँ पे ये पंद्रह होगा ही, आपको बताती हूँ। देखो यहाँ से यहाँ तक जब दो सेंटीमीटर हम आगे बढ़े तो ये टेन हुआ, और फिर एक सेंटीमीटर आगे बढ़े यानी कि पांच, तो दस पांच कितना होता है, पंद्रह होता है, आया ना पंद्रह। तो इस प्रकार से आप लोगों को करना है, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से 2012 का भी है, आपको ये भी एक्सप्लेन कर देती हूँ, लिसन केयरफुली। देखो 2012 में जो हमारा वीट था उसका प्रोडक्शन कितना था, 48 है ना, और फिर ज्वार का इतना था, दोनों मिला करके कितना होता है साठ। तो देखो यहाँ पे ये साठ तक पहुँच चुका है, बराबर। फिर ये फोर्टी एट था ना तो आप इसमें आओगे चालीस तक और चालीस से कितना आगे जाओगे तो चालीस से आप आठ आगे जाओगे, ठीक है ना। तो देखो चालीस कहाँ पे आ रहा है, चालीस तो यहीं पे आ रहा है, यहीं पे आ रहा है। अब इससे हमें ना आठ, देखो, ओहो ये क्या हो रहा है, चालीस यहाँ पे आ रहा है ना, अब इससे आठ आठ यूनिट और आगे जाना पड़ेगा ना, आठ से आठ क्विंटल और आगे जाना पड़ेगा। तो देखो कैसे जाओगे, यहाँ तक तो पाँच हो जाएगा, हम सभी जानते हैं, फिर इधर दो दो काउंट कर लो, है ना, तो पाँच छः, देखो सात, एक मिनट, पाँच, इधर पाँच आ गया था, फिर इधर छः सात आठ, ठीक है। मतलब यहाँ पर ना प्रॉपरली अगर आप काउंट करोगे आपको समझ में आ जाएगा कि इन लोगों ने क्या किया है, यानी कि दो दो का इधर चार चार लिया है शायद से, है ना, इधर पाँच हो जाएगा और मतलब इधर से और थोड़ा आगे जाएँगे, यहाँ पर आने के बाद पाँच हो जाएगा, फिर थोड़ा और जब हम आगे जाएँगे ये तो ये हो जाएगा हमारा आठ, ठीक है, यानी कि फोर्टी एट, समझ रहे हो, तीन तीन का यहाँ पे इन लोगों ने गैप लिया हुआ है। ओके, तो ये हमारा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वीट को रिप्रेजेंट कर रहा है। फिर उसके बाद ये जो बचा वाला हिस्सा है, ये जो बचा हुआ पार्ट है, ये किसको दिखाएगा, ये हमारे ज्वार के प्रोडक्शन को दिखाएगा। ज्वार का प्रोडक्शन कितना है, ट्वेल्व यूनिट का है ना, तो आप इधर आइए देखिए ट्वेल्व यूनिट हो रहा है कि नहीं, देखो ये पूरा मिला करके दस हो जाएगा और फिर इधर से इन्होंने दो ले लिया है, यानी कि ये ट्वेल्व यूनिट हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से क्या किया जाता है, ये जो सब डिवाइडेड बार डायग्राम है बनाया जाता है। तो अगर आपके एग्जाम में आया सब डिवाइडेड बार डायग्राम बनाने के लिए तो आपको ऐसे ही बनाना है। सबसे पहले जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है उसका टोटल करना और ऐसे करके ग्राफ बनाना, फिर दोनों का दोनों मिला करके टोटल जितना होगा उतना ग्राफ बनाना, फिर उसका पार्टीशन कर देना, बस बात खत्म, इतना ही काम करना है, ठीक है। तो ये दूसरा टाइप का सब डिवाइडेड बार डायग्राम था। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलो बच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम बात करते हैं परसेंटेज बार डायग्राम की, जो हमें यहाँ पर Practice Set के अंदर बनाना भी पड़ेगा, है ना। तो परसेंटेज बार डायग्राम कैसा होता है मैं आपको पहले दिखा दूं। देखो भाई परसेंटेज बार डायग्राम जो है ना आपका ये ऐसा होता है, कुछ ऐसा होता है, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, सुनो, इसमें ना जो आपका ये वाई एक्सिस है ना, ये हमेशा हंड्रेड तक ही रहेगा, हंड्रेड से ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि परसेंटेज में क्या होता है हंड्रेड परसेंट ही होता है, है ना, इससे ज्यादा परसेंट हम निकालते हैं क्या, नहीं ना। और ये जो हम ग्राफ बनाएँगे ना सबके सब हंड्रेड परसेंट का ही होगा, ओके। तो ऐसे देखो यहाँ पे सारे के सारे ग्राफ क्या है, सिमिलर है, सबके सब, सबका जो ऊंचाई है वो क्या है, सेम है, बराबर। तो ये परसेंटेज बार बार ग्राफ में इस प्रकार से होता है। तो ये कैसे बनाया जाता है मैं आपको पहले ये बता देती हूँ, ठीक है ना। ऐसे आप देखोगे आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा, ओके। तो पहले हम समझ लेते हैं कि कैसे हमें ये परसेंटेज बार डायग्राम बनाना चाहिए। तो देखो इसके पहले आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। देखो सब डिवाइडेड में हमें कुछ कैलकुलेशन नहीं करना था, बस टोटल कर देना था और फिर ये हो जाता। लेकिन अब इसमें आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा दोस्तों। कैसे करेंगे कैलकुलेशन थोड़ा बताओ, आओ मैं आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, पहले जो भी हमें क्वांटिटीज दी रहेंगी, उनका आपको टोटल कर लेना है। क्या करना है? क्वांटिटी का टोटल कर लेना है। जैसे यहाँ पर देखेंगे ईयर 2010 में वीट का प्रोडक्शन 30 था और जो हमारा ज्वार है, इसका प्रोडक्शन कितना था? 10 था। दोनों का टोटल करेंगे तो कितना आएगा प्यारे बच्चों? 40 दिख रहा है ना ये? लाल कलर दिख रहा है कि नहीं? लाल कलर नहीं दिख रहा होगा, मैं कुछ और कलर ले लेती हूँ। आओ, ये कलर ले लेती हूँ, देखो। दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? चालीस। वैसे यहाँ पे एक और कॉलम बनाना चाहिए था टोटल के लिए। मतलब ये जो टोटल यहाँ पे कैलकुलेट किया ना, इसके लिए एक और कॉलम हम लोगों को बनाना चाहिए था। तो चलो हम लोग क्वेश्चन के अंदर बना लेंगे, अभी चिंता मत करो, ठीक है? इसका टोटल जरा कर लो तो कितना आएगा? पचास आएगा। इसका टोटल कर लो तो कितना आएगा प्यारे बच्चों? साठ आएगा। तो आपको सबसे पहले तो टोटल कर लेना है। फिर उसके बाद क्या करोगे? तो ये जो प्रोडक्शन दिए गए ना वीट का और ज्वार का, इनका हम परसेंटेज निकालेंगे कि दोनों का परसेंटेज कितना आएगा। तो आपको क्या करना है? किसी भी एक क्वांटिटी का परसेंट निकालना है, बाकी दूसरा तो आपको खुद ही मिल जाएगा। जैसे मैं आपको बताती हूँ, एग्ज़ाम्पल की मदद से समझो। मान लीजिए कि ये आपका खेत है, ठीक है? अब देखो इसमें क्या क्या उगाया जा रहा है। एक तो इसमें ना वीट का भी प्रोडक्शन हो रहा है एज वेल एज राइस का भी प्रोडक्शन हो रहा है, बराबर? तो कितना इसमें वीट का प्रोडक्शन हो रहा है और राइस का तो आओ मैं आपको बताती हूँ। जैसे मान लीजिए कि वीट का प्रोडक्शन होता है 20 केजी, बराबर? और जो हमारा राइस है ना, इसका प्रोडक्शन होता है मान लीजिए 50 किलो का। बराबर? अब मैंने आप लोगों से ना दोनों का परसेंटेज पूछा कि मुझे एक बात बताइए कि कितना परसेंट वीट का प्रोडक्शन हो रहा है और कितना परसेंट राइस का प्रोडक्शन हो रहा है। तो ये आप कैसे निकालोगे देखो, आपको बताती हूँ। सबसे पहले ना आप इन दोनों का टोटल निकालिएगा। क्या करेंगे टोटल? तो पचास और बीस कितना होता है? सत्तर होता है। आप दोनों का हमें परसेंटेज बताना था ना, तो सबसे पहले हम वीट का परसेंटेज निकाल लेते हैं। तो क्या करेंगे देखो, यहाँ पे वीट का प्रोडक्शन कितना हो रहा है? ट्वेंटी, इसको ऊपर लिखना, और टोटल कितना आया है? सेवेंटी, टोटल को हमेशा नीचे लिखना है, याद रखो। फिर इसमें ना हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, क्योंकि परसेंटेज निकालते टाइम पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया जाता है। मैंने आपको ये पहले भी बताया है रेशियो एंड प्रोपोर्शन वाले चैप्टर में। अब इसको सॉल्व कर दो तो जीरो से जीरो को काट देना, फिर यहाँ पे इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आएगा? और यहाँ पे टू हंड्रेड आ जाएगा, अपॉन में क्या आएगा? सेवन, बराबर। तो इसको सेवन से कैंसिल करेंगे तो कितना आएगा? सेवन, सेवन से कितने, दो बार में जाएगा। यहाँ पे कुछ और नंबर ले तो हमारा फ्रैक्शन में कुछ नहीं आएगा, ठीक है। रुको मैं इधर दूसरा कोई नंबर ले लेती हूँ ताकि ये फ्रैक्शन में ना आए, है ना। यहाँ पे हम छह ले लेते हैं, बराबर। तो फिर इसका टोटल कितना आएगा प्यारे बच्चों? तो ये आ जाएगा हमारा अस्सी, है ना, और यहाँ पर भी आ जाएगा अस्सी, ठीक है। अब चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो ये जीरो से जीरो कटा, ठीक है, दोनों का मल्टीप्लाई किया तो इधर टू हंड्रेड, यहाँ पे आ गया एट, ठीक है। फिर एट से इसको काटो तो एट टू जा कितना होता है प्यारे बच्चों? सिक्सटीन होता है, इसमें से बचेगा चार, और एट फाइव से कितना हो गया? एट फाइव जा फोर्टी, ठीक है। तो कितना आया ये? ट्वेंटी फाइव परसेंट आ गया है। मतलब वीट का प्रोडक्शन कितना आ रहा है? Twenty five percent. अब मैंने आपसे पूछा कि राइस का प्रोडक्शन बताइए, तो देखो राइस का प्रोडक्शन निकालने के लिए आपको फिर से इतना सारा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करोगे, हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट में से वो जो ट्वेंटी फाइव परसेंट आया ना, उसको आप माइनस कर दो, यानी आप बता दोगे कि सेवेंटी फाइव परसेंट क्या होता है, राइस का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे क्या समझाना चाहती हूँ, जैसे अगर आपने एक क्वांटिटी का परसेंटेज निकाल लिया तो दूसरे का वापस से कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली सौ में से पच्चीस को, मतलब सौ में से जो भी परसेंटेज आया रहेगा उसको माइनस करके दूसरे वाले का परसेंट निकाल सकते हो। आओ मैं आपको निकाल करके बताती हूँ क्या ये राइट है, आओ इधर क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं। जैसे इसका प्रोडक्शन कितना था, साठ K G, total production is eighty, into hundred कर दोगे, जीरो से जीरो को काट देना, मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स हंड्रेड, यहाँ पे आ गया एट। अब इसको कैंसिल करेंगे तो टू से पहले काट देते हैं, टू फोर सा एट, टू थ्री सा सिक्स, यहाँ पर आ गया थ्री हंड्रेड अपॉन में फोर, कैंसिल करो तो फोर कितने बार में जाएगा याद कीजिए, फोर सेवन सा कितना होता है, फोर सेवन सा ट्वेंटी एट, बराबर, इसमें टू बचेगा, फोर फाइव सा ट्वेंटी। तो देखो सेवेंटी फाइव परसेंट आया कि नहीं, तो जब हमने ये कैलकुलेशन किया तभी भी हमें यही मिला, और जब हमने हंड्रेड परसेंट में से ट्वेंटी फाइव परसेंट को माइनस किया था तो भी हमें यही मिला, है ना। यानी आप समझ सकते हो कि आपको क्या करना है, अगर आप किसी एक क्वांटिटी का परसेंटेज निकालोगे तो दूसरे वाले के लिए आपको वापस से इतना सारा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। आप सीधा सीधा क्या करो, हंड्रेड परसेंट में से जो फर्स्ट वाली क्वांटिटी का परसेंटेज आया रहेगा उसको माइनस कर दो, तब आपको दूसरे क्वांटिटी का परसेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे वही काम किया गया था, मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे इन लोगों ने क्या किया है, देखो वीट का जो वीट का प्रोडक्शन है उसका परसेंटेज निकाला है और दूसरे वाले का तो अपने आप ही मिल जाएगा, क्योंकि हमें पता है टोटल कितना होता है हंड्रेड परसेंट। तो अगर मान लीजिए एक है सेवेंटी फाइव परसेंट का तो दूसरा कितना होगा सेवेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट होगा, एक है फिफ्टी परसेंट तो दूसरा होगा फिफ्टी परसेंट, एक है ट्वेंटी फाइव परसेंट तो दूसरा सेवेंटी फाइव होगा, है ना। मान लीजिए एक है आपका ट्वेंटी परसेंट तो दूसरा कितना परसेंट होगा, एटी परसेंट होगा। तो अगर एक निकाला तो दूसरा तो अपने आप ही मिल जाएगा। तो वही काम इन लोगों ने किया है, देखिएगा इन्होंने इन लोगों ने वेट प्रोडक्शन का यहाँ पे परसेंटेज निकाला है। तो कैसे निकालेंगे, देखो यहाँ पर वीट का प्रोडक्शन कितना है थर्टी, तो थर्टी को ऊपर लिखेंगे, नीचे क्या लिखेंगे टोटल। अभी अभी मैंने आपको बताया था टोटल आपको नीचे लिखना है, तो टोटल नीचे लिखोगे, मल्टीप्लाई करोगे हंड्रेड से तो कितना मिलेगा, इसको जब आप सॉल्व करेंगे सेवेंटी फाइव आएगा। आप बोलेंगे कैसे, देखो जीरो जीरो काट देना, इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे यहाँ पे थ्री हंड्रेड आ जाएगा, थ्री हंड्रेड अपॉन फोर करोगे तो कितना आएगा सेवेंटी फाइव परसेंट ही आएगा, ठीक है। आप करके देख लीजिएगा, बराबर समझ आ रहा है कि नहीं, बताओ पहले, अभी मत बताओ, मुझे पूरा पढ़ा लेने दो, ठीक है, फिर बताना मुझे कमेंट सेक्शन में समझा कि नहीं। ओके, ध्यान लगा करके समझोगे ना आपको समझ आएगा। इससे इसको काट दिया, यहाँ पे आ जाएगा थ्री हंड्रेड अपॉन में फोर, कैंसिल करेंगे तो सेवेंटी फाइव परसेंट आएगा, सिंपल, ठीक है। तो देखो बच्चों, अगर हमारा वीट का प्रोडक्शन है सेवेंटी फाइव परसेंट तो जो ज्वार है उसका प्रोडक्शन कितना होगा, तो उसका प्रोडक्शन हो जाएगा, बोलो अगर ये है सेवेंटी फाइव तो दूसरा वाला होगा ट्वेंटी फाइव, क्योंकि दोनों का सम कितना होना चाहिए, सौ होना चाहिए, समझे। तो दूसरे वाले के लिए आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, जरूरत ही नहीं है, बस आप सौ में से इसको माइनस कर दो, यानी जो हमारा ये है ज्वार, आओ मैं ज्वार का यहाँ पे कर देती हूँ, ज्वार का प्रोडक्शन कितना आएगा, कितना परसेंट, ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, समझ रहे हो।
आओ भाई आगे बढ़ते हैं, अगला देख लीजिएगा। यहाँ पे अब 2011 की हम बात कर लेते हैं। तो देखो बच्चों 2011 में वीट का प्रोडक्शन कितना था? 35 और ज्वार का इतना, दोनों का टोटल क्या तो 50 आया। अब मुझे वीट का प्रोडक्शन का परसेंटेज निकालना है, तो वीट का प्रोडक्शन कितना है? 35, टोटल कितना है? 50, मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, फिर इसको कैंसिल करो, इससे ये कटा, फाइव वन फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, और थर्टी फाइव टू ज़ा कितना होता है? सेवेंटी, यानी कि ये आ गया सेवेंटी परसेंट। तो मुझे एक बात बताओ, अगर ये है सेवेंटी परसेंट तो ज्वार का प्रोडक्शन जो है वो कितना परसेंट आएगा? तो वो आ जाएगा हमारा थर्टी परसेंट, क्योंकि हम जानते हैं पूरा होता है हंड्रेड, हंड्रेड में से सेवेंटी घटाया तो थर्टी ही तो आएगा, है ना। या फिर दोनों को जोड़ो, सेवेंटी प्लस थर्टी दोनों मिलकर के क्या होगा? हंड्रेड, समझ रहे हो? तो ये हो गया। ठीक उसी प्रकार से ये भी है, वेट का प्रोडक्शन था 48, तो 48 को ऊपर लिखा, टोटल को नीचे लिखा, फिर हमने इसको सॉल्व किया, इससे ये कटा, और जब पूरा इसको सॉल्व करोगे तो आएगा 80 परसेंट। तो अगर आपका वेट का प्रोडक्शन है 80 तो फिर ज्वार का कितना होगा? ये हो जाएगा आप लोगों का 20 परसेंट, समझ रहे हो? तो इस प्रकार से हमें टेबल बनाना पड़ेगा दोनों का परसेंटेज निकालने के लिए, जो भी क्वांटिटीज दी रहेंगी उन, आ, उनका, ठीक है। तो ये तो आपको टेबल बनाना है परसेंटेज बार डायग्राम के लिए। फिर उसके बाद क्या करोगे, फिर उसके बाद आपको ग्राफ भी तो बनाना है, ग्राफ के अंदर भी तो इसे रिप्रेजेंट करना पड़ेगा ना। तो ग्राफ के अंदर हम इसको कैसे दिखाएँगे, अब ये समझने की कोशिश करते हैं। रुको, ये रहा हमारा ग्राफ, ठीक है बच्चों। तो मैं थोड़ा ना इसको छोटा करती हूँ, रुको, इसको मैंने थोड़ा छोटा कर दिया, और ये जो ग्राफ है ना इसको थोड़ा बड़ा करते, ग्राफ भैया तुम बड़े हो जाओ, ठीक। अब देखो बच्चों, ग्राफ में आपको क्या क्या करना है, जब भी आप ये वाला बनाओगे ना तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल तो वाई एक्सिस बना देना है, एक्स एक्सिस बना देना है, ये तो आप सभी लोग जानते हो। यहाँ पे ईयर को दिखाएँगे, यहाँ पे हम क्या दिखा रहे हैं, प्रोडक्शन को दिखा रहे हैं, प्रोडक्शन इन परसेंटेज। यहाँ पे जो रिप्रेजेंट किया गया है वो है प्रोडक्शन इन परसेंटेज, परसेंटेज में है दस परसेंट, बीस percent, ten percent, hundred percent, इस प्रकार से, ठीक है। और उसके बाद से क्या करोगे, यहाँ पे स्केल भी लिखोगे, देखो स्केल लिखा हुआ है on Y axis, Y axis के ऊपर देखो एक centimetre which is equal to कितना लिया है, टेन परसेंट लिया है, याद करो ये क्या है, परसेंट में दिखाया जा रहा है, तो एक centimetre which is equal to ten percent. देखो यहाँ पे इन्होंने क्या लिखा है, two centimetre which is equal to ten quintal, तो ये गलत लिखा है, ठीक है, गलत लिखा है, हाँ बिल्कुल टेक्स्ट बुक में थोड़ा सा ये मिस्टेक है, आप ठीक कर लेना, बता रही हूँ मैं। देखो यहाँ पे एक लिखना, एक centimetre which is equal to ten percent of production, ठीक है, प्रोडक्शन का टेन परसेंट, तो ऐसे करके। अब देखो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो देखो स्टूडेंट जितने भी ईयर्स दिए गए हैं आप उन सभी का यहाँ पे बार बना लोगे, तो पहले साल में भी दोनों मिलाकर के कितना होगा, सौ परसेंट ही होगा, ठीक है। देखो परसेंटेज बार डायग्राम में सारे ग्राफ ये सौ परसेंट तक ही बनते हैं, आप देख सकते हो 2010 का भी ये सौ परसेंट तक गया है, 2011 का भी सौ परसेंट तक तीसरे, और ये 2012 का भी कितना गया है, सौ परसेंट तक गया है। अब इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, इनको डिवाइड करना पड़ेगा। सबसे पहले तो ये देख लो, ये जो सर्कल वाला पार्ट है ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, वेट को, और ये वाला जो पार्ट है ट्रायंगल वाला ये ज्वार को रिप्रेजेंट करेगा। अब इधर देखेंगे सब लोग, देखिए जो हमारा वेट है, ठीक है, इसका प्रोडक्शन कितना हुआ था, 2010 में 75 परसेंट का। तो देखिएगा 2010 ये रहा, है ना? ईयर को हमने यहाँ पे दिखाया है। 2010 75 परसेंट कहाँ पर आएगा? तो देखो ये हो गया 10 20 30 40 50 60 70 ठीक है? 70 से पाँच ऊपर जाएँगे तो पाँच ऊपर जाने का मतलब क्या है कि 70 और 80 के बीच में देखो ये आ रहा है। तो देखो यहाँ से इन लोगों ने एक लाइन खींच दी है है ना? जो किसको दिखा रहा है, जो कितना बताएगा 75 दिखाएगा, ठीक है? 75 परसेंट, समझ में आ रहा है? तो देखो ये वाला जो पूरा हिस्सा है ये किसको दिखा रहा है? ये हमारे वीट के प्रोडक्शन को दिखा रहा है। फिर ये जो बचा वाला, बचा हुआ पार्ट है, यानी कि 25 परसेंट वाला हिस्सा, देखो 25 परसेंट वाला हिस्सा ये किसको दिखा रहा है? ये ज्वार के प्रोडक्शन को दिखा रहा है। ठीक उसी प्रकार से इसमें भी आप देख सकते हो 2011 का, देखो इसका वेट का प्रोडक्शन कितना हुआ था? 70 परसेंट। तो 70 कहाँ पर आएगा भाई? यहाँ पर आएगा। देखो यहाँ पे आकर के इन्होंने इसको क्लोज कर दिया है, ये 70 परसेंट हो गया। फिर जो बाकी का बचा हुआ थर्टी परसेंट है, देखो थर्टी परसेंट वो ज्वार के प्रोडक्शन को दिखा रहा है। ये थर्टी कैसे है? देखो इधर काउंट कर लो, दस बीस तीस हुआ ना। ठीक उसी प्रकार से लास्ट वाला भी देखो, ये कितना परसेंट आया? 80 परसेंट, है ना। तो देखो वेट को 80 परसेंट तक लिया है, फिर ये जो बचा वाला पार्ट है यानी कि 20 परसेंट, देखो 20 परसेंट ये किसको दिखा रहा है? ज्वार के प्रोडक्शन को दिखा रहा है, बराबर। तो इस प्रकार से क्या किया जाता है प्यारे बच्चों, जो हमारा परसेंटेज बार डायग्राम है इसको बनाया जाता है, समझे। अभी मैं आपको जब क्वेश्चंस करवाऊँगी ना तो और अच्छे से समझ पाओगे, जब आप खुद से बनाओगे ना तो और अच्छे से समझोगे। यहाँ पे तो पहले से बना बनाया था, इसे मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, पर अभी जब हम आगे बढ़ेंगे तो वहां पे हमें खुद से सारी चीजें बनानी बनानी होंगी, तो फिर आप वहां पे बहुत अच्छे से क्लियरली समझ पाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देखिएगा यहाँ पर जो इसका बेसिक है ना ये होता है समाप्त। बस देखो यहाँ पर हमने क्या क्या देखा आपको बता देती हूँ एक बार। देखो एक तो हमने सबसे पहले जॉइंट बार डायग्राम के बारे में जाना, जो हमने पहले की कक्षाओं में पढ़ा हुआ है। पहले हमने क्लास सेवेंथ एट्थ में वो सारी चीजें पहले से पढ़ी हुई थी, उसको मैंने आपको रिवाइज करवाया। फिर यहाँ पर हमने सब डिवाइडेड बार डायग्राम के बारे में देखा कैसे बनाया जाता है, मैंने आपको बता दिया है, तो अच्छे से थोड़ा इसका रिवीजन कर लेना। बाकी जब मैं Practice Set के क्वेश्चंस करवाऊंगी तब आप और अच्छे से समझ जाओगे, ठीक है बच्चों। उसके बाद यहाँ पे हम लोगों ने परसेंटेज बार डायग्राम देखा कि कैसे परसेंटेज बार डायग्राम बनाया जाता है। तो देखो आज के लिए बस इतना ही। अभी हम लोग अगले वीडियो में क्या करेंगे, Practice Set 7.1 को शुरू करेंगे और इसके क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे, जिसमें हमें क्या करना है, ग्राफ बनाना है, परसेंटेज बार डायग्राम और सब डिवाइडेड बार डायग्राम, ठीक है ना। और उसके अंदर बस दो ही क्वेश्चंस दिए गए हैं, फटाक से सॉल्व हो जाएगा। तो अगले लेक्चर में ग्राफ बुक जरूर लेकर के आना और उसमें आप बैठ करके बनाइएगा, ठीक है। बनाओगे तभी तो आपको समझ आएगा ना अच्छे से। तो चलो आज के लिए बस इतना ही। और यहाँ पर देख लो बच्चों, अगर आप हमारे साथ लाइव पढ़ना चाहते हैं तो लाइव आप पढ़ सकते हैं हमारे ऐप में। हमारे ऐप का नाम क्या है, Sk Class ऐप, ठीक है। तो अभी हमारी नाइन्थ की भी क्लासेस चल रही है, इसके बाद टेंथ की भी क्लासेस चलेंगी, तो आप हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हो और आकर के हमारे साथ पढ़ाई कर सकते हो। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है बच्चों, नोट्स के लिए जुड़ जाना, यहाँ पर भी नोट्स मिलते हैं, इधर भी मिलते हैं। इंस्टाग्राम आईडी हमारी ये है, आप लोग यहाँ पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बच्चों मिलते हैं lecture नंबर टू में, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखें और अच्छे से पढ़ाई करते रहे। चलो बाय बाय एवरीवन।